बिग बॉस एक ऐसा रियालिटी शो है जो या तो किसी सितारे के करियर को बना देता है या फिर खत्म कर देता है रियालिटी शो के अंदर आपका बरताव ये तैग करता है कि आपका करियर आगे किस तरफ जाएगा लेकिन इस रियालिटी शो के कुछ विनर्स भी है जिन्हें कोई काम नहीं मिल रहा जिन्हें इंडस्ट्री को छोड़ना पड़ा और अपने लिए दूसरा रास्ता चुनना पड़ा आज हम ऐसे ही एक विनर की बात करने वाले हैं हम बात करने वाले हैं आशुतोष कौशिक की जिन्होंने बिग बॉस सीजन टू को जीता था ये तो आप लोग जानते ही होंगे कि आशुतोष बॉलिवूड आक्टर थे वहीं आशुतोष बिग बॉस से पहले रोडीज को भी जीत चुके थे हालांकि अब आशुतोष इंडस्ट्री छोड़ कर यूपी सहारनपुर में धाबा चला रहे हैं बिग बॉस जीतने के बाद आशुतोष को काम तो मिला जैसे कि अर्शद वार्सी के साथ आक्टर ने फिल्म गाजियाबाद की और सैफ अली खान के साथ शौटकट रोमियो में नजर आए लेकिन इन फिल्मों से आशुतोष को कुछ खास पेम नहीं मिल पाया नतीजा ये रहा कि आशुतोष को एक समय के बाद काम मिलना पूरे तरीके से बंद हो गया और ये आलम बिग बॉस जीतने के बाद था जिसके बाद आशुतोष अपने घर यूपी लोटे और वहां जाकर उन्होंने एक धाबा खोल लिया आशुतोष ने धाबा खोलने पर ये बयान दिया था मैंने entertainment industry में काफी struggle देखा है मुझे नहीं पता था कि वहां आगे काम कैसे मिलेगा और क्या करूँ लेकिन मुझे ये पता था कि धाबा कैसे चलाना है इसलिए मैं industry को छोड़ कर अब धाबा चला रहा हूँ जिहां सहारनपुर में अपना खुद का धाबा चलाते हैं बिग बॉस विनर आशुतोष कौशिक पाइनल काट निउस्टेस्क